हेलो वेलकम फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिषेक शर्मा और मैं हूं आपका ऑनलाइन ट्यूटर। Excel Tricks के लेसन नंबर 11 में हम सीखेंगे आज कुछ नया, और जो आज का टॉपिक है वो है how to remove blank record in Excel. तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हेडिंग बनाते हैं। ये मैंने एरिया सिलेक्शन कर लिया और मैंने इसे मर्ज कर लिया और यहाँ मैंने लिखा how to remove blank record in Excel. उसके बाद इसे हम सेंटर में करते हैं, यहाँ पे साइज इंक्रीज कर लेते हैं और उसके बाद बोल्ड, यहाँ पे कलर फिलअप, यहाँ पे फॉन्ट कलर। यहाँ से मैं थोड़ा सा जूम और कर लेता हूँ। इसी के साथ इसका भी एरिया थोड़ा सा मर्ज और कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें लिख लेता हूँ, जैसे सीरियल नंबर, उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं नेम, यहाँ पे मैंने डाल दिया डेजिग्नेशन और यहाँ पे मैंने डाल दिया कॉन्टैक्ट्स। अब उसके बाद यहाँ पे मैं सीरियल नंबर डाल दिया वन टू, और सपोज that मैंने इसे ड्रैग कर लिया one two three four five six ten तक। अब उसके बाद नेम यहाँ पे डालना है, तो मैं यहाँ पे नाम लिख लेता हूँ एम्प्लॉय के। तो जैसे मैंने यहाँ पे नाम डाल दिया राजकुमार, संदीप मोहन, सुधीर कुमार, आशीष शर्मा, राजा वर्मा, दीपक कुमार, धीरज त्यागी, सुजीत पाल, रमेश सिंह, अकरम खान। अब क्या है, मैंने यहाँ पे डेजिग्नेशन यहाँ पे हम फिलअप करेंगे। सपोज मैंने डेजिग्नेशन डाला HR manager, operator, HR manager, manager, operator, operator, HR, HR। अब उसके बाद यहाँ पे हम कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे। कॉन्टैक्ट नंबर मैंने यहाँ पे डाल दिया one two three four five six seven eight nine ten, one two three four five six seven eight nine ten, और इसी तरीके से one two three four five six seven eight nine ten. मैं इसी की कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि अब मैं कॉन्टैक्ट नंबर ऐसे फिलअप करूँगा तो टाइम लगेगा। इस तरीके से कुछ। अब सपोज मैं कुछ कॉन्टैक्ट नंबर को मैं रिमूव कर देता हूँ।
रिमूव करने के बाद अब मैं चाहता हूं कि जो भी ब्लैंक हैं, मतलब जिसमें कॉन्टैक्ट्स नंबर नहीं है, उन कॉन्टैक्ट्स नंबर को आपको डिलीट करना है। उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो देखिए सबसे पहले हम इस एरिया का सिलेक्शन करेंगे। एरिया का सिलेक्शन करने के बाद आपको डाटा पे फिल्टर ऑप्शन चॉइस करना है। फिल्टर ऑप्शन पे जब क्लिक करते हैं, सब फिल्टर के आगे पॉइंटर लगे हुए मिलेंगे आपको। हर फिल्टर के आगे आपको जो ब्लैंक वाला कॉलम है उस पे क्लिक करना है, यानी कि कॉन्टैक्ट नंबर पे, और सेलेक्ट ऑल से यहाँ से टिक मार्क हटा देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे लिखा हुआ है ब्लैंक्स, तो ब्लैंक वाला सिलेक्शन करके जब आप ओके करते हैं तो ओके करने के बाद जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर मतलब ब्लैंक थे और जो डिटेल विदाउट कॉन्टैक्ट नंबर की थी, तो उन एरिया को आपको रिमूव करना है। तो आप उस एरिया को ऐसे सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आपको जाना है होम पे। होम में आता है डिलीट का ऑप्शन, जिसमें आपको डिलीट सीट रो पे क्लिक करना है। जब डिलीट सीट रोज पे क्लिक करेंगे तो ये डेटा डिलीट हो जाएगा। उसके बाद आप दोबारा यहाँ पे क्लिक करिए और आप सेलेक्ट ऑल करके ओके कर लीजिए। तो आप देखेंगे कि वो लिस्टिंग आ गई जो विदाउट ब्लैंक है, और जो ब्लैंक वाली थी वो रिमूव हो चुकी है हमारे इस रिकॉर्ड से। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा कि आपका कोई भी कंपनी का डेटा है और उसमें अगर आपको कोई भी रो, चाहे वो ब्लैंक है या विदाउट ब्लैंक है, उसे भी आप रिमूव कर सकते हैं। विदाउट ब्लैंक के लिए जैसे मान लीजिए सपोज that data मेरा ऐसा है, ये देखिए, अब मुझे मान लीजिए विदाउट ब्लैंक और ब्लैंक दोनों रिमूव करने थे, मुझे दूसरा नंबर का रिमूव करना है। उसके बाद मैं शिफ्ट का बटन प्रेस करके करूंगा तो देखिए इतना एरिया हो गया, और मैं जैसे मुझे दूसरा, फिर कंट्रोल का बटन दबा के रखिए, फिर ये फाइव तक, फिर उसके बाद एट्थ वाला, तो देखिए टू फाइव एट, कंट्रोल का बटन मैंने दबा करके सिलेक्शन किया है। कैसे किया है, जैसे मैंने पहले टू क्लिक करा और कंट्रोल का बटन दबाया, फाइव पे क्लिक करा, फिर कंट्रोल का बटन दबा के रखा, एट पे क्लिक करा, सॉरी एट पे क्लिक करा, तो ये देखिए तीन रो सेलेक्ट हो गए और मैं इस पे डिलीट पे क्लिक करूंगा तो ये डिलीट हो जाएंगे, ये देखिए। लेकिन अगर मुझे मान लीजिए दो से लेकर पांच तक पूरी रिमूव करनी है तो मैं दो पे क्लिक करूंगा और शिफ्ट का बटन दबा के मैं पांच पे क्लिक करूंगा तो ये पूरा एरिया सेलेक्ट हो जाएगा और दो से पांच तक का एरिया रिमूव हो जाएगा। तो ये तरीका है नॉर्मल रिमूव और ब्लैंक रिकॉर्ड रिमूव का, मैंने आपको बता ही दिया है। तो आप इस तरीके से किसी भी डेटा से या किसी भी रिकॉर्ड से Excel में आप रो को रिमूव कर सकते हैं, साथ ही साथ आप कॉलम भी रिमूव कर सकते हैं। आप कॉलम पे यहाँ पे क्लिक करिए और डिलीट कर दीजिए तो डिलीट यहाँ से भी हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर कोई भी दिक्कत या परेशानी आती है वीडियो को समझने में तो एक बार रिवाइंड करके ज़रूर देखिएगा। और जितनी भी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ अब, उन सभी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का प्रैक्टिस फाइल मैंने अपलोड कर दिया है, वहाँ पे लिंक है, आप उस लिंक पे क्लिक करके अपनी प्रैक्टिस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं फॉर प्रैक्टिस। बाकी वीडियो को <clears throat> अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।